तो फ्रेंस आज की इस वीडियों पढ़ेंगे हम लोग डी स्रीज का 137 वीडियो और यहां पर सबसे उपर जो पहला वड़ फ्रेंस वो है आप लोग का डिसकंफिट्चर डिसकंफिट्चर का मतलब बता है फ्रेंस पराजय या हार ओके यहां पर हम फ्रेंस हार पहुनने वाले की बात नहीं कर रहा है हार मतलब की हार मान जा रहा है तो डिसकंफिट्चर का मतलब हार या पराजय ओके यहां पर दूसरा बड़ फ्रेंस देखिए discomfort का मतलब बता है फ्रेंस और सुविधा ठीक है या तकलीफ तकलीफ या आप लोग को सते हैं पीडा देना discomfort or discomfortable का मतलब बता है फ्रेंस क्लेज कर या पीडा कर या प्रेंस भ्यथाकार भी को सते हैं डिसकंफर्टेवल का मतलब आगे दिखते हैं यहां पर चौथा बड़ा देखिए डिसकमोड का मतलब होता है और सुविधा में डालना ओके डि-i-s-c-o-m-o-d-a डिसकमोड ओके और देखिए जो नेस्ट बड़ा फ्रेंस पांचमा डिसकंफोज डिसकंफोज का मतलब होता है ब्याकुल करना ओके या परेसान करना तो फ्रेंस यहां पर कामा लाग लिख सकते हैं आप लोग परेसान करना या ब्याकुल करना ओके डिसकंफोज डि-i-s-c-o या घबडा हट हते है और घब आना ठीक है या प्रेंस ब्यकुलता है या एस वीडियों का लास्ट वोड दोकीिक इस कांसर्ट का का मतलब होता है घवराना ठीक है या प्रेंस ब्याग्र करना ओके मैं यहां पर इदर आओं आप लोगों समझने के लिए ब्याग्र करना ओके या घवराना डिसकंसर्ट डि-i-s-c-o-n-c-e-r-t चलिए फ्रेंस एक बार और रिपीट करते हैं ताकि आप लोगों पूरा रज जाये या हार ओके इसकंफर्ट का मतलब मतलब बताया फ्रेंस ओ सुविधा या तकलीफ य पीड़ा देना ओके इसंकभर टेबल का मतलब बताया है novक कर या व्यथाकार ओडिसग उर्डिसकों पूच का मतलब बताया है ताप लोगों सुविधा में डालना तेक है और अ व कंपूज का मतलब बताया है व्याकुल करना या परेसान करना ओके डिस कंपूजर का मतलब बता है फ्रेंस व्याकुलता या घवराहट ओके डिस कंसर्ट का मतलब बता है फ्रेंस घवराना या व्यग्र करना ओके डि-i-s-c-o-n-c-e-r-t चलिए फ्रेंस आगे मिलते हैं आप सिरीच का 138 वीडियो लेकर के नमस्कार